हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे बचे हुए चावल से इतना ज़्यादा कुरकुरा, स्वादिष्ट, चटपटा नाश्ता कि आपने आज से पहले ये नाश्ता तो कभी नहीं बनाई होगी दोस्तों। एक बार इस नाश्ते को बना लेंगे दोस्तों ना तो डेली आप चावल को बचाएँगे और इस तरीके से नाश्ता बनाएँगे। बनाते ही घर में चट हो जाएगा, इतने ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। इसके लिए हमने ये देखिए दोस्तों, एक कटोरी चावल ली हुई है और ये वही चावल है जिसे हम लोग खाते हैं और बच जाता है अक्सर, तो उसे ले लेते हैं और इसे मैश कर लेते हैं हाथों से। आप चाहे तो इसे मिक्सी में भी चला सकते हैं, पर कोई ज़रूरत नहीं है, हाथ से भी अच्छे से मैश हो जाते हैं। देख सकते हैं दोस्तों इस तरीके से। और इसमें हम डालेंगे एक बारीक कटी हुई प्याज और इसमें आप अपने मनपसंद की सब्जियां डाल सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे दो से तीन चम्मच गाजर कद्दूकस किया हुआ, आधा चम्मच डालेंगे भुना हुआ जीरा पाउडर और एक चौथाई चम्मच अजवाइन डालेंगे और आधा चम्मच डालेंगे चाट मसाला और एक चौथाई चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे। और चलिए दोस्तों, अब इसके जगह पर आप चिली फ्लेक्स की जगह पर आप इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, दो चम्मच चावल का आटा डालेंगे और दो चम्मच बेसन डालेंगे। और इन सारे चीज़ों को अच्छे से हाथों से मसलते हुए मिक्स करेंगे। ज़रूरत लगेगी तो एक से दो चम्मच हम इसमें पानी डालेंगे और नहीं ज़रूरत लगे तो इसमें हम पानी नहीं डालेंगे पहले, क्योंकि पहले अच्छे से इस, इसे में मिक्स कर लेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों, तो इसमें हमें पानी की ज़रूरत नहीं लगा है, अच्छे से ये उसी में बाइंड हो गया है। और चलिए हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं और इसकी हम जिस तरीके से हम लोग रोटी बनाते हैं ना, उतना ही बड़ा हमें इसमें से लेना है थोड़ा सा हिस्सा और इसे अच्छे से गोल कर लेंगे, चिकना कर लेंगे। उसके बाद इसे टिक्की का शेप देंगे इस तरीके से। आप चाहे तो इसे सिलेंडर का भी शेप दे सकते हैं, हम आपको दिखा देते हैं। उस तरीके से भी बनाएंगे ना तो ये नाश्ता बहुत ही यूनिक लगेगा और खाने में तो स्वाद एक ही लगेगा दोस्तों। देख सकते हैं ना इस तरीके से। अगर आपको इस तरीके से बनाना हो तो आप ऐसे भी बना सकते हैं। तो हमने सारे नाश्ते को बना लिया हुआ है, चलिए इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तो इसमें हम पैन में हमने दो से तीन चम्मच तेल डाला हुआ है और इसमें हम फ्राई कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है दोस्तों, ताकि ये अंदर तक क्रिस्प होए। हाई फ्लेम बिल्कुल नहीं करना है। जब ये एक साइड फ्राई हो जाए दूसरी साइड इसे हम पलट लेंगे। और दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपकी रेसिपी कैसी लगी। तो देखिए दोस्तों, दोनों साइड हमने इसे अच्छे से सेक लिया हुआ है, यानी फ्राई कर लिया हुआ है, अच्छा सा कलर आ गया है। और इसे हम निकाल लेते हैं और हम आपको दिखाएंगे कि ये नाश्ता कैसा बना है। देखिए दोस्तों, काफ़ी कम तेल में हमने इस नाश्ते को बनाया हुआ है और पूछिए मत कितना टेस्टी लगता है ये खाने में, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। आप अपने घर में बनाकर खिलाएंगे तो कोई यकीन नहीं करेगा कि आपने इसे bache hue chawal से बनाया हुआ है। तो दोस्तों इसे एंजॉय करिए। धन्यवाद, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।